Good morning students, कैसे हैं आप सब लोग? और मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे, अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने जो lines and angles का एक इंट्रोडक्शन वीडियो हम लोगों ने डिस्कस किया था, हम लोगों ने काफ़ी सारी बातें उसमें डिस्कस कर ली थी। उन्हीं से रिलेटेड आज हम लोग काफ़ी सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो ये जो वीडियो है ये पूरा क्वेश्चंस पे होगा, हम लोग काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व करके देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन ले लेते हैं हम लोग। मान लो कोई एक लाइन है ए बी, ठीक है, ए बी कोई एक लाइन है, इससे मेरे पास में एक रे निकल रही है, इसके कोई एक पॉइंट से, मान लो ओ पॉइंट से, कौन सी रे, ओ सी रे ये निकल रही है, ठीक है ना। ये एंगल टू एक्स के इक्वल है, ये एंगल फोर एक्स के इक्वल है, ठीक है। मुझे बताना है एंगल ए ओ सी की वैल्यू एक तो, और मुझे बतानी है एंगल बी ओ सी की वैल्यू। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन है तो मैं सॉल्व करके दिखा देती हूँ। इसके बाद आप जो भी क्वेश्चन होंगे मैं बताऊँगी, वो एक बार आप लोग वीडियो पॉज करके खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना। ये आपके ऊपर निर्भर करता है आप कितना अपने उसको लेके सिंसियर हो, अपनी पढ़ाई को लेके। और जब आपको क्वेश्चन सॉल्व ना हो तब आप लोग वीडियो ऑन करके उसका सॉल्यूशन देख लेना, ओके। तो ये क्वेश्चन एक बार मैं करा देती हूँ। सो ये ए ओ सी और बी ओ सी की वैल्यू, अब देखो ये ए भी एक लाइन है। अब हम जानते हैं कि जो एक लाइन होती है उससे अगर कोई एक रे निकलती है तो उस पर बनने वाले जो भी एंगल्स होते हैं उनका सम किसके इक्वल होता है, 180 डिग्री के इक्वल होता है। यानी कि ये जो लाइन है इससे ये ओ सी रे निकल रही है और इस पर दो एंगल्स बन रहे हैं, एक टू एक्स और एक फोर एक्स। तो ये टू एक्स और फोर एक्स का सम किसके इक्वल होगा, 180 डिग्री के, यानी two x plus four x is equals to one eighty degree. कितना हो गया, six x is equals to one eighty degree. X की value one eighty degree by six किसके इक्वल आ जाएगी, थर्टी डिग्री के। एक्स की वैल्यू थर्टी डिग्री के इक्वल है और ये एंगल किसके इक्वल है, टू एक्स के, यानी एंगल ए ओ सी किसके इक्वल है, टू एक्स के। तो एंगल ए ओ सी जो कि टू एक्स के इक्वल है, यानी two into thirty degree will be sixty degree, ठीक है। और ये एंगल बी ओ सी किसके इक्वल है, फोर एक्स के इक्वल है, यानी फोर इंटू थर्टी डिग्री कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी डिग्री। और आप देखो one twenty degree plus sixty degree का सम कितना होता है, वन एटी डिग्री। तो इस तरह से सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, ये बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन था हमारे पास में। क्वेश्चन है हमारे पास में, ऐसे ही मैंने एक लाइन ले ली है, पी क्यू लाइन लेते हैं चलो इस बार, ठीक है। और इससे मेरे पास में कोई रे निकल रही है ओ आर, ठीक है। इस, इस पी क्यू लाइन के ओ पॉइंट से एक रे निकल रही है, ठीक है। ये एंगल ए डिग्री का है, ये एंगल बी डिग्री का है, ठीक है। और मुझे दे रखा है कि ए माइनस बी जो है वो 80 डिग्री के इक्वल है, तो बताइए ए और बी की वैल्यू क्या होगी, यानी ए किसके क्या हो जाएगा और बी क्या हो जाएगा।
ये मुझसे पूछा हुआ है। तो एक बार आप वीडियो पॉज करें और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। ए डिग्री और बी डिग्री हम जानते हैं फिर से कि एक लाइन है और इससे एक रे निकल रही है। That means A degree plus B degree की वैल्यू किसके इक्वल होगी? 180 डिग्री के इक्वल होगी। ये तो हमने पता लगा लिया किसके हेल्प से, लीनियर पेयर ऑफ angles की हेल्प से। भाई ये लीनियर पेयर ऑफ angles बन रहे हैं, ठीक है, तो उसकी वजह से ए प्लस बी की वैल्यू 180 डिग्री के इक्वल हो जाएगी। और साथ साथ में हमें गिवन क्या है, हमें गिवन है A minus B is equals to eighty degree, ठीक है। तो क्या करना है, ये दो इक्वेशंस हैं, कुछ मत करो, इक्वेशन वन प्लस टू, दोनों इक्वेशंस को अगर मैं ऐड करती हूँ तो ए प्लस ए कितना हो जाएगा, टू ए, ठीक है। बी और ये माइनस का बी है, दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, कैंसिल हो जाएंगे दोनों एक दूसरे से, ठीक है, तो ये तो कैंसिल हो गया। 180 डिग्री प्लस 80 डिग्री कितना हो जाएगा, 260 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 260 डिग्री बाय टू, यानी कि 130 डिग्री के इक्वल हो जाएगी। आई बात समझ में? ये हो गया 130 डिग्री के इक्वल। ए की वैल्यू मुझे मिल गई, क्या मिली मुझे ए की वैल्यू 130 डिग्री। अब मुझे बी की वैल्यू चाहिए, तो बी की वैल्यू या तो मैं इस वाली इक्वेशन में पुट कर दूं या इस वाली इक्वेशन में पुट कर दूं। चलो मैं इस वाली इक्वेशन यानी A degree minus B degree is equals to eighty value में पुट कर देती हूँ। तो ए की वैल्यू क्या इक्वेशन है मेरी, A minus B is equals to eighty. A की वैल्यू आई मेरी 130 minus B is equals to eighty. B को इस साइड भेज दो, 80 को इस साइड ले आओ, तो 130 minus eighty is equals to B कितना हो जाएगा, इसकी वैल्यू जाएगा हमारे पास में 50 के इक्वल। तो बी की वैल्यू आ गई 50 डिग्री के इक्वल और ए की वैल्यू आ गई 130 डिग्री के इक्वल। इस तरह से हम इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो बेटा दिमाग यहाँ पे ये लगाना है कि हमें, हमने जो बातें पढ़ी हैं उन्हीं चीज़ों को हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। लीनियर पेयर ऑफ angles की प्रॉपर्टी को यूज़ कर रहे हैं हम लोग, हम लोग वर्टिकल अपोजिट एंगल की प्रॉपर्टी को यूज़ कर सकते हैं। हम लोग इस तरह से जो प्रॉपर्टीज़ को यूज़ कर करके और कुछ चीज़ें हमें दी होती हैं उससे ये क्वेश्चंस बड़ी ही आसानी से सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में मैंने एक लाइन ली है ए बी, ठीक है, और इसकी एक पॉइंट से फिर से क्या निकल रही है, एक रे निकल रही है। एक्चुअली एक रे नहीं, मान लो दो रे निकल रही हैं इस बार, ठीक है, दो रे निकल रही हैं, एक ओ सी और एक ओ डी, ठीक है। अब कितने angles बन रहे हैं, हर दो रे के बीच में एक एंगल बनेगा, यानी ओ ए और ओ डी के बीच में एक एंगल बन रहा है, कौन सा एंगल, ए ओ डी, ठीक है। वैसे ही ओ डी और ओ सी के बीच में भी एक एंगल बन रहा है और ओ बी और ओ सी के बीच में भी एक एंगल बन रहा है, ठीक है। अब मुझे दे रखा है कि मान लो angle A O D plus angle B O C is equals to seventy degree के इक्वल है, ये मुझे गिवन है।
ठीक है, ये मुझे गिवन है। तो बताना है मुझे एंगल सी ओ डी की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, ये बात मुझे बतानी है। तो देखो फिर से हमारे पास में लाइन है, अब दिमाग में एक लाइन देखते हैं और एक रे देख के हमें क्लिक हो जाना चाहिए कि यहाँ पे लीनियर पेयर ऑफ angles का जो रूल है वो अप्लाई होगा, वर्क करेगा। ठीक है, सो हम लोग क्या लिख सकते हैं कि एंगल ए ओ सी, देखो ये एक लाइन है, इस पर दो रे निकल रही हैं, लेकिन जो टोटल एंगल होगा ये वाला, ये तो 180 डिग्री के इक्वल ही होगा ना, चाहे कितने भी पार्ट्स में मैं उसको डिवाइड कर दूँ। पहले हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहे थे, अब हम लोग ने तीन पार्ट्स में, ये फर्स्ट एंगल, ये सेकंड एंगल, ये थर्ड एंगल, इन तीनों का सम तो 180 डिग्री के इक्वल ही होगा। तो कौन कौन से एंगल है, देखो A O C, sorry A O D एक एंगल है, तो ये हो जाएगा ए ओ डी, ठीक है, प्लस डी ओ सी एक एंगल है, तो angle D O C plus angle C O B एक एंगल है। किसके इक्वल होगा इनका सम, 180 डिग्री के इक्वल होगा। ठीक है, किसकी हेल्प से मैंने पता लगाया, लीनियर पेयर ऑफ angles की हेल्प से। ठीक है, ये बात मुझे पता चल गई। अब मेरे को एक चीज़ दे रखी है इसने कि जो ए ओ डी है, ये वाला एंगल ए ओ डी और बी ओ सी, यानी ये बी ओ सी या सी ओ बी कुछ भी बोलो, इन दोनों का सम 180 डिग्री के इक्वल है। तो मैं अगर इन दोनों को पास पास में लिख दूँ, A O D plus angle C O B या बी ओ सी कर लो इसे, plus angle C O D is equals to 180 degree, D O C लिखो सी ओ डी लिखो, बात तो एक ही है। इन दोनों का सम मेरे पास 70 के इक्वल है, यानी 70 degree plus angle C O D is equals to 180 degree हो जाएगा। तो इस 70 को इधर भेजूँ तो मुझे इसकी वैल्यू पता चल जाएगी। C O D is equals to क्या हो जाएगा, 180 डिग्री माइनस 70 डिग्री, यानी कि 110 डिग्री। मेरे जो सी ओ डी है इसकी वैल्यू आई 110 डिग्री। सिंपल क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन था बहुत ही ज़्यादा। ये लीनियर पेयर ऑफ angles से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ जाते हैं, काफ़ी इजी क्वेश्चंस भी होते हैं, ये ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होते, और वर्टिकली अपोजिट एंगल से भी कुछ क्वेश्चंस हमें मिल जाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन है कि दो लाइंस हैं, कौन कौन सी लाइन, एक है पी क्यू और एक है R S, P Q R S, ठीक है, और किस एक पॉइंट पे ये लोग इंटरसेक्ट कर रही हैं दोनों लाइंस, कौन से पॉइंट पे, ओ पॉइंट पे मान लो इंटरसेक्ट कर रही हैं, और इस ओ से एक रे निकल रही है ओ टी। ठीक है, ये मेरे पास में डायग्राम है। ये कह रहा है कि जो एंगल, सॉरी ये पी होगा, इसको क्यू करते हैं, इसको आर कर देते हैं और इसको एस कर देते हैं। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है कि जो एंगल पी ओ टी है ये वाला एंगल 75 डिग्री के इक्वल है। ठीक है, इस वाले एंगल की वैल्यू मुझे दे रखी है फोर बी के इक्वल, इसकी वैल्यू दे रखी है टू सी के इक्वल, इसकी वैल्यू दे रखी है ए के इक्वल और इसकी वैल्यू दे रखी है बी के इक्वल। और मुझसे पूछ रहा है कि फाइंड करो A B C A B C तीनों की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है। ये मुझे इसने डायग्राम दे दिया, इसमें से मुझे इसने एक एंगल की वैल्यू बताई है और बाकी सारे एंगल्स मेरे पास अभी अननोन है, वेरिएबल के फॉर्म में है, ए बी के फॉर्म में है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को एक बार आप लोग ट्राई करके देखें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन भी है अगर हम लोग थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो। तो इस क्वेश्चन को एक बार हम लोग सॉल्व करके देखेंगे, ठीक है। चलिए अब देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे। ये हमें कह रहा है कि दो लाइन्स हैं हमारे पास में, पी क्यू है और आर एस है, ठीक है। ये दोनों लाइंस इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो पहला क्लिक हमारे दिमाग में यही आएगा कि हम लोग वर्टिकली अपोजिट एंगल्स ढूंढने की कोशिश करें, लेकिन यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हम लोग इसीलिए नहीं ढूंढ सकते क्योंकि हमारे पास में एंगल्स की वैल्यू ही नहीं दी हुई है, यानी four B is equals to A होगा, किसके इक्वल होगा, four B is equals to, अगर दो ये लाइंस इंटरसेक्ट कर रही हैं तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल वर्टिकली अपोजिट एंगल्स होंगे, लेकिन मैं इनका क्या करूँ, मैं कुछ कर तो सकती नहीं ना, मुझे ए की वैल्यू पता है ना मुझे बी की वैल्यू पता है, है ना। तो यानी वर्टिकली अपोजिट एंगल्स का जो रूल है वो अभी हम लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं, आगे हो सकता है हम लोग अप्लाई कर पाएँ, वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। अभी हमें कुछ और ढूंढना पड़ेगा। तो अभी मुझे एक चीज़ नज़र आ रही है कि जो आर एस लाइन है, इस लाइन से दो रे निकल रही है, आर एस एक लाइन है और उससे दो रे निकल रही है, कौन कौन सी रे, ओ पी और ओ टी, ठीक है। यानी यहाँ पे मैं कौन सा फिनोमिना यूज़ कर सकती हूँ, लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स का फिनोमिना यूज़ कर सकती हूँ, बिल्कुल ठीक है। तो लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स का जो फिनोमिना है वो यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ, मैं उस फॉर्म में फिनोमिना को यहाँ भी अप्लाई कर सकती हूँ, लेकिन थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ, मैं इस वाले पॉइंट पोजीशन पे भी आर एस वही लाइन रहेगी, यहाँ पे भी मैं वो फिनोमिना यूज़ कर सकती हूँ। टू सी प्लस ए की वैल्यू भी वन एटी डिग्री के ही इक्वल होगी, लेकिन मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि यहाँ पे, यहाँ पे एक तो फोर बी है और एक बी है, यानी कि मुझे यहाँ से बी की वैल्यू मिल सकती है, ये मुझे थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। तो मैं क्वेश्चन को बड़ा करने की वजह से शॉर्ट में करूँगी कि मैं आर एस लाइन ले लेती हूँ और इससे ये दो रे वाला ये जो हिस्सा है मैं इस हिस्से को सॉल्व कर लेती हूँ, उस वाले हिस्से को सॉल्व अभी नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स का मैं फॉर्मूला यूज़ कर रही हूँ, तो क्या हो जाएगा, देखो R O P angle R O P plus angle P O T P O T plus angle T O S, ये तीनों एंगल एक लाइन पे प्रेजेंट है तो इनकी वैल्यू किसकी इक्वल होगी, 180 डिग्री के इक्वल होगी, होगी कि नहीं, ठीक है। अब आर ओ पी की वैल्यू मेरे पास है फोर बी, ठीक है। पी ओ टी की इसने मुझे वैल्यू दी है 75 डिग्री के इक्वल, और टी ओ एस की वैल्यू है मेरे पास बी के equal is equals to 180 degree. ये फोर बी प्लस बी कितना हो जाएगा, फाइव बी, और ये सेवेंटी फाइव को हम लोग उस साइड भेज देते हैं तो one eighty minus seventy five, five B की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, फाइव, और हंड्रेड एंड फाइव डिग्री के इक्वल, यानी बी की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, hundred and five degree by five के इक्वल, बी की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी वन डिग्री।
ठीक है, बी की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, 21 डिग्री के इक्वल आ गई। अब ए की वैल्यू निकाल लेते हैं। ए की वैल्यू अब हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, बी की वैल्यू ये है और ए हमारे पास में सामने आ जाएगा। तो यहाँ देखो, यहाँ पर मैं यूज़ कर सकती हूँ वर्टिकली अपोजिट एंगल का फॉर्मूला में ना, पी ओ आर और एस ओ क्यू दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, यानी फोर बी जो है वो इज इक्वल्स टू ए होगा। वर्टिकली अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, है ना। तो four B is equals to किसके इक्वल होगा, ए के इक्वल होगा। फोर इंटू किसके इक्वल, ट्वेंटी वन के equal is equals to A. तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एट्टी फोर डिग्री। ठीक है, अब देखो अब क्या करना है, सी की वैल्यू फाइंड करनी बची है। अब तो बहुत आसान काम है, अब मेरे पास ए की वैल्यू भी आ गई है, बी की वैल्यू तो आई गई थी, सी की वैल्यू निकालनी है। तो मैं इस वाले साइड पे लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स का फिनोमेना ही लगा दूँ। आर एस लाइन है, उससे ओ क्यू एक रे निकल रही है, तो टू सी प्लस ए की वैल्यू किसके इक्वल होगी हमारे पास में, वन एटी डिग्री के इक्वल। तो मैं यहाँ पे इसको कर देते हैं, ठीक है, टू सी प्लस ए की वैल्यू हो जाएगी वन एट्टी डिग्री के इक्वल, टू सी और प्लस एट्टी फोर है ए की वैल्यू, तो वन एट्टी डिग्री के equal, two C is equals to one eighty degree minus eighty four, two six, two C की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, सिक्स और nine, ninety six degree, ninety six degree के इक्वल आ जाएगी। तो सी की वैल्यू किसके इक्वल आएगी, नाइन्टी सिक्स बाई टू, यानी कि फोर्टी एट डिग्री के इक्वल। और आप चेक करके भी देख सकते हो, फोर्टी एट डिग्री मतलब हमारे पास में टू सी है किसके इक्वल, नाइन्टी सिक्स डिग्री के इक्वल, प्लस एट्टी फोर करके देख लो आप लोग किसके इक्वल आ रहा है, वन एटी डिग्री के इक्वल आ रहा है कि नहीं। यानी इस तरह से हम लोग एक, एक ऐसे क्वेश्चन को जो दिखने में काफ़ी कॉम्प्लेक्स है लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है। कैसे आसान है ये हमारा, जब हम लोग इसको टुकड़ों टुकड़ों में देखना शुरू करते हैं, हम इसको एक बिग कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम की तरह ना देखें, हम देखें कि भाई मैं यहाँ पे कौन सा फिनोमेना अप्लाई कर सकती हूँ जिससे मेरा क्वेश्चन शॉर्ट में सॉल्व हो जाए। ज़्यादा लंबा क्वेश्चन हमें सॉल्व नहीं करना, क्योंकि geometry में होता है कि हम लोग काफ़ी लंबा लंबा लेके जाते हैं और फिर हम अपना आंसर लेके आ पाते हैं। ऐसा हमें नहीं करना, हमें उसे शॉर्ट में सॉल्व करने की कोशिश करनी है, फिनोमेना अप्लाई करके सॉल्व करने की कोशिश करनी है, और ये क्वेश्चन बड़ी आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास में, एक लाइन हमें दे रखी है, थोड़ा नीचे बना देते हैं, चलो एक लाइन हमें दे रखी है ए बी, ठीक है, इससे दो रे निकल रही हैं, पी क्यू, कौन से पॉइंट से, ओ से, तो ये ओ पी और ओ, ओ क्यू मेरे पास में दो रे निकल रही हैं। ठीक है, दो रे या फिर चलो तीन रे ले लेते हैं, R B, ठीक है। अब मुझे ये कह रहा है कि ये जो ओ क्यू रे है, कौन सी रे, ओ क्यू रे, ये मेरे ए ओ आर एंगल को बाइसेक्ट कर रही है। बाइसेक्ट कर कब करती है, जब वो उसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देती है, ठीक है। यानी कि ये जो ओ क्यू रे है ये मेरे एंगल ए ओ आर को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगी। इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने का मतलब क्या हो जाएगा, एंगल ए ओ क्यू और एंगल क्यू ओ आर, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों इक्वल होंगे। क्या होंगे, इक्वल होंगे। बाइसेक्ट कर रहे हैं ना तो एंगल बाइसेक्ट होगा तो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होगा। अगर मान लो ये साठ डिग्री के इक्वल था ए ओ आर एंगल, ये पूरा वाला, ये पूरा एंगल जो है ये साठ डिग्री के इक्वल था, तो अब ये तीस हो गया, ये तीस हो गया, इस तरह से बाइसेक्ट कर दिया, ठीक है। अब इसको ये बाइसेक्ट कर रहे हैं और ये जो ओ पी रे है ये मेरे इस वाले एंगल को बी ओ आर एंगल को बाइसेक्ट कर रहे हैं, यानी ये एंगल और ये एंगल इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। आई बात समझ में, ये हमारे पास में मेरा डायग्राम है। अब हमसे यही कह रहा है कि प्रूफ करो, prove angle P O Q is equals to ninety degree, proof करने को कह रहा है। इसकी एंगल वैल्यू जो है, ये जो पी ओ क्यू, ये जो एंगल दिख रहा है, इसको प्रूफ करो कि नाइन्टी डिग्री के इक्वल होगा। कैसे प्रूफ करेंगे हम लोग इसको? हमें प्रूफ करने के लिए हमें कुछ आइडेंटिटीज़ यूज़ करनी होंगी। अब सबसे पहले तो आप ये क्वेश्चन सॉल्व करके देखिए क्या सॉल्व हो रहा है आपसे, नहीं हो रहा तो हम लोग आगे वीडियो चलाते रहिए, हम लोग इसे सॉल्व कर ही रहे हैं। लेकिन सबसे पहले आपको खुद सॉल्व करके इस क्वेश्चन को देखना है। एक अच्छा क्वेश्चन है, प्रैक्टिस क्वेश्चन है। अच्छा, हम लोग प्रूफ कैसे कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग वैल्यूज़ फाइंड कर लेते हैं लेकिन किसी चीज़ को प्रूफ करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो प्रूफ करने वाले क्वेश्चंस को भी हमें सॉल्व करना आना चाहिए, ठीक है। अब देखो क्या कह रहा है ये क्वेश्चन। सबसे पहले कह रहा है कि आपके पास में एक लाइन है, इससे एक ओ आर रे निकल रही है, ठीक है। इस रे से जो angles का फॉर्मेशन कर रहे हैं हम लोग, यानी ए ओ आर और आर ओ बी का, उनको दो रे रिस्पेक्टिवली बाइसेक्ट कर रहे हैं। एक ओ क्यू बाइसेक्ट कर रही है इस एंगल को और ओ पी बाइसेक्ट कर रही है इस एंगल को। मुझे इस एंगल की वैल्यू नाइन्टी डिग्री प्रूव करनी है। सबसे पहले देखो, लाइन दिखते ही, एक लाइन दिख गई, उस पर रेज दिख गई, तो सबसे पहले फिनोमेना यूज़ कर लो लीनियर पेयर ऑफ angles का। सबसे पहले देखते ही, ठीक है, यहाँ पे ये जो पूरा एंगल बनेगा ना, ए वाला, ये वाला जो एंगल आप लोगों को दिख रहा है, ये एंगल वन एटी डिग्री के इक्वल होगा। मुझे सिर्फ और सिर्फ इन सबको ऐड करना है। कौन कौन से एंगल आ रहे हैं भाई इस, इस वाले एंगल के अंदर चार angles आ रहे हैं, है ना। तो A O Q plus Q O R plus R O P plus P O B किसके इक्वल 180 डिग्री के इक्वल ठीक है? अब मैं एक चीज़ जानती हूँ। क्या जानती हूँ मैं कि अगर ये इसको बाइसेक्ट कर रहा है that means angle A O Q will be equal to angle Q O R होगा कि नहीं होगा? अगर इसको बाइसेक्ट कर रहा है तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल होंगे और साथ साथ में एंगल आर ओ पी ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा? पी ओ बी के इक्वल होगा, क्योंकि ये जो ओ पी है, ये इसको बाइसेक्ट कर रही है। ये दो चीज़ें मैं जानती हूँ। तो मेरे पास में एंगल ए ओ क्यू है। अब एंगल क्यू ओ आर के जगह मैं एंगल ए ओ क्यू लिख सकती हूँ तो ये तो मेरा एंगल ए ओ क्यू है ही। क्यू ओ आर भी एंगल ए ओ क्यू के इक्वल है तो यहाँ पे मैं ए ओ क्यू पुट कर देती हूँ, प्लस आर ओ पी तो मेरे पास में है ही। पी ओ बी की वैल्यू भी आर ओ पी के इक्वल है तो यहाँ मैं आर ओ पी लिख देती हूँ वन एटी डिग्री। एक ए ओ क्यू एक ए ओ क्यू कितना हो जाएगा? दो ए ओ क्यू ये लो, plus R O P R O P कितना हो जाएगा? Two R O P one eighty degree के इक्वल, ठीक है। देखो टू और टू, ठीक है, ये दोनों कॉमन आ जाएंगे यहाँ से टू, तो two is equals to angle A O Q plus angle R O P is equals to one eighty degree. अब मैं एक बात जानती हूँ, सबसे पहले तो टू को उधर भेजते हैं, ठीक है, तो angle A O Q plus angle R O P is equals to, ये टू डिवाइड में जाएगा वन एटी डिग्री कितना हो जाएगा? नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। अब मैं जानती हूँ ए ओ क्यू की वैल्यू किसके इक्वल है? एंगल क्यू ओ आर के इक्वल है। यहाँ मैं angle Q O R plus R O P की वैल्यू पी ओ बी के इक्वल है, तो angle P O B is equals to ninety degree के इक्वल है। ये तो मुझे भी पता चला, लेकिन क्यू ओ आर और P O B, Q O R और आर ओ पी, हम यहाँ आर ओ पी ही रहने देंगे, ठीक है। क्यू ओ आर और आर ओ पी दोनों मिला के क्या फॉर्मेशन हो रहा है एंगल का? पी ओ क्यू का फॉर्मेशन हो रहा है। देखो इस एंगल को प्लस इस एंगल को मैं मिला दूं, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल मिला दूं तो कौन सा एंगल बनेगा? ये बन जाएगा पी ओ क्यू एंगल बन जाएगा, ठीक है। मुझे पी ओ क्यू की वैल्यू फाइंड करनी है, तो ये दोनों को अगर मैं ऐड कर रही हूँ तो किसके इक्वल हो रहे हैं ये दोनों? एंगल पी ओ क्यू के इक्वल हो रहा है is equals to ninety degree. यही हमें प्रूफ करना था, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो एक और क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। एक लाइन दी हुई है ए बी, ठीक है, और दो लाइंस इंटरसेक्ट कर रही हैं इसी लाइन पे से, यानी कि तीनों लाइन एक दूसरे से इंटरसेक्ट कर रहे हैं किसी पॉइंट ओ पे। मान लो इसकी वैल्यू पी क्यू के इक्वल है और इसकी आर एस के इक्वल है, ठीक है।
अब हमें इस एंगल की वैल्यू यानी ए ओ आर की वैल्यू दे रखी है 45 डिग्री या 40 डिग्री और इस एंगल की वैल्यू दे रखी है 35 डिग्री। हमसे पूछ रहा है ये एंगल ए ओ पी की वैल्यू मुझे बताओ और एंगल पी ओ एस की वैल्यू मुझे बताओ। यानी एक तो इस एंगल की वैल्यू पूछ रहा है और एक इस एंगल की वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। इन दो एंगल्स की वैल्यू पूछ रहा है और ये दो एंगल्स मुझे इसने दे रखे हैं। कहा है कि तीनों लाइंस इंटरसेक्ट कर रही हैं एक दूसरे से, ठीक है। अब हम एक बात जानते हैं कि जब लाइंस इंटरसेक्ट करती हैं तो किसका फॉर्मेशन होता है? वर्टिकली अपोजिट एंगल्स का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। किसका फॉर्मेशन होता है? वर्टिकली अपोजिट एंगल्स का। तो वर्टिकली अपोजिट एंगल्स का फिनोमेना मैं अभी कैसे अप्लाई कर सकती हूँ? अभी तो मैं अप्लाई कर नहीं सकती। मुझे एक तो इस एंगल की वैल्यू चाहिए और एक इस एंगल की वैल्यू चाहिए। तो सबसे पहले पी ओ एस की वैल्यू निकालते हैं, एंगल पी ओ एस की वैल्यू। मैं जानती हूँ ये ए बी एक लाइन है, ठीक है, इससे दो रे निकल रही हैं, ओ आर और ओ क्यू। दैट मीन्स इस पूरा एंगल के जो वैल्यू है इसके किसके इक्वल हो जाएगी? 180 डिग्री के इक्वल, यानी एंगल ए ओ आर, ठीक है, इसको तो मिटा दो, angle A O R plus R O Q plus Q O B किसके इक्वल होगा? 180 डिग्री के। अब देखो एंगल ए ओ आर किसके इक्वल है? 40 डिग्री के, प्लस एंगल आर ओ क्यू की वैल्यू मुझे नहीं मालूम, प्लस एंगल क्यू ओ बी की वैल्यू 35 डिग्री के इक्वल है, और किसके इक्वल है सब? 180 डिग्री के। तो ये आर ओ क्यू को तो इधर रख दो, प्लस 40 और 35 कितना हो जाएगा? 75 degree is equals to 180 degree. तो आर ओ क्यू की वैल्यू किसके इक्वल होगी? 180 डिग्री माइनस 75 डिग्री के, यानी किसके इक्वल आ गई है हमारे पास में? 105 डिग्री के इक्वल। अब ये आर ओ क्यू, ये जो एंगल है ये 105 डिग्री के इक्वल आ गया, ठीक है। इसके जस्ट अपोजिट में है ये angle P O S, vertically opposite angle है। भाई ये लाइन और ये लाइन जब इंटरसेक्ट करी तो ये दो दो एंगल होंगे, ये किसके इक्वल हो जाएंगे? जल्दी बताओ, एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे, यानी कि R O Q will be equal to angle P O S. तो एंगल पी ओ एस की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी? 105 डिग्री के ही इक्वल हो जाएगी।
ठीक है, तो इस एंगल की वैल्यू तो मुझे पता चल गई भाई, पी ओ एस की वैल्यू है 105 डिग्री। अब एक ए ओ पी की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है, ए ओ पी की वैल्यू किसके इक्वल होगी। देखो मुझे कोई ऐसे दो लाइन बताओ जो इंटरसेक्ट कर रही हो और एंगल फॉर्मेशन कर रही हो। अगर मैं देखूँ ए बी है ना और पी क्यू, तो ये जो 35 डिग्री का जो एंगल है ये इन दोनों के ही बीच में बन रहा है, आर एस का तो कोई काम ही नहीं है यहाँ पे। ए बी और पी क्यू के बीच में ये एंगल 35 डिग्री बन रहा है, तो ये ए बी और पी क्यू के बीच में ये एंगल जो बन रहा है ये वर्टिकली अपोजिट एंगल का फॉर्मेशन करेगा, क्योंकि दोनों लाइन इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को। तो ये जो बी ओ क्यू है ये ए ओ पी के इक्वल होगा, angle B O Q will be equal to angle A O P. किसकी हेल्प से? वर्टिकली अपोजिट एंगल्स है भाई, ये दो लाइन इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। यानी एंगल ए ओ पी की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, बी ओ क्यू की वैल्यू क्या है, 35 डिग्री है, तो इसकी वैल्यू भी 35 डिग्री के इक्वल हो जाएगी। बस इस तरह से हम लोग वर्टिकली अपोजिट एंगल्स की हेल्प से इस क्वेश्चन को सॉल्व बहुत ही इजीली कर सकते हैं। कह रहा है कि एक लाइन है हमारे पास में ए बी और इससे दो रे निकल रही है, ओ सी और ओ डी, ठीक है। कह रहा है कि ए ओ डी की वैल्यू जो है वो एक्स माइनस वन एंगल के इक्वल है, सी ओ डी की एक्स के इक्वल और सी ओ बी की एक्स प्लस वन के इक्वल। कॉन्जिक्यूटिवली है तीनों एंगल्स, कैसे ही कॉन्जिक्यूटिवली तीनों एंगल्स का फॉर्मेशन कॉन्जिक्यूटिवली हो रहा है, इसका मतलब ये सबसे सबसे कम, उससे ज़्यादा, फिर और ज़्यादा, ठीक है, एक एक करके बढ़ रहा है, ठीक है। प्रूफ करना कुछ नहीं है, बताना है कि एक्स की वैल्यू किसके इक्वल होगी, ठीक है। तो कैसे पता, पता करेंगे भाई, इतने क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे हैं तो आई होप ये क्वेश्चन तो आप लोग बहुत ईजीली सॉल्व कर सकते होंगे। सबसे पहले खुद क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, देखिए कैसे होगा, फिर आंसर तो मैंने बता ही देना है, ठीक है। पानी पी लेते हैं जब तक, ठीक है। लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स का वो फिनोमेना लगा दें, 180 डिग्री के इक्वल होगा, कुछ भी कर लो, लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स तो लगना ही है। तो लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स की हेल्प से लिख देना, लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स हम लोग अप्लाई कर रहे हैं, टीचर को पता नहीं होता है कि बच्चा क्या अप्लाई कर रहा है, टीचर को कुछ पता नहीं होता है। अपना आंसर इस तरह से लिखो कि मानो सामने वाले को कुछ पता ही नहीं कि मैं क्या अप्लाई कर रहा हूँ। हर चीज़ को लिखो by linear pair of angles, hence given, ये सब चीज़ें जो होती हैं ना, ये हमारे आंसर को अच्छा बनाती हैं। ये मान के लिखो कि आगे वाला जो टीचर चेक कर रहा है ना उसको नहीं आता, उसको हम बता रहे हैं, इसलिए हमें हर चीज़ को मेंशन करना पड़ता है। ये मान के लिखोगे तो आपका आंसर अच्छे से लिखोगे। लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स की हेल्प से हम लोग क्या कर रहे हैं, एक्स माइनस वन, चलो एक्स माइनस वन ना लिखे, पहले A O D plus angle D O C plus angle C O B is equals to one eighty degree, है ना। अब एंगल ए ओ डी की वैल्यू एक्स माइनस वन के इक्वल है, डी ओ सी की एक्स के इक्वल है और सी ओ बी की एक्स प्लस वन के इक्वल है। देखो माइनस वन से plus one cancel, x plus x plus x three x is equals to one eighty degree. X की value one eighty degree by three इसके इक्वल सिक्सटी डिग्री के इक्वल। तो तीनों एंगल्स की वैल्यू क्या होगी, एक्स माइनस वन है यानी सिक्सटी माइनस वन ये होगा फिफ्टी नाइन डिग्री, ठीक है। ये एक्स खुद है यानी सिक्सटी डिग्री और ये एक्स प्लस वन यानी सिक्सटी डिग्री प्लस वन यानी sixty one degree. Fifty nine sixty sixty one consecutively है, ठीक है। पहले फिफ्टी नाइन फिर सिक्सटी फिर सिक्सटी वन, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन आप लोगों को होमवर्क दे देते हैं, ये क्वेश्चन आप लोग खुद सॉल्व करेंगे और इसका आंसर बस आप मुझे बताएंगे तो क्या ही है, तो प्रूफ वाला क्वेश्चन है। दो क्वेश्चन दे देते चलो होमवर्क में। एक क्वेश्चन तो आप लोगों को सॉल्व करना है खुद से, मुझे तो आप लोग उसमें कुछ बता नहीं सकते क्योंकि क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि एक रे निकल रही है ए बी लाइन से, दिख रहा है कि मार्कर किंग काफ़ी हल्की हो गई है, I hope दिख रहा होगा। ए बी लाइन पे एक रे है ओ सी, है ना। अभी आप लोगों को लग रहा होगा कि वो तो परपेंडिकुलर रे है, लेकिन अभी मेरे को नहीं पता है परपेंडिकुलर है कि नहीं, आप प्रूव करोगे कि परपेंडिकुलर है कि नहीं, ठीक है। ये कह रहा है कि angle A O B is equals to angle B O C है, बस इतना इसने बताया है। ये एंगल मैं 90 डिग्री का नहीं बनाऊंगी, ये एंगल और ये एंगल इक्वल है। प्रूफ करना है कि angle A O C, sorry angle A O B नहीं है, ए ओ सी है, ठीक है। Angle A O C is equals to ninety degree है, ये तो आपने मुझे प्रूव करना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन लिख लो आप लोग, इसको होमवर्क में सॉल्व करना, प्रूव करके देखना कैसे होता है। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, दो तीन लाइन में सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन लिखते हैं, चलो ये लिख लिया आप लोगों ने, पॉज करके वीडियो इस क्वेश्चन को लिख लेना है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, वो भी आप लोग ही करोगे और इसका आंसर मुझे आप लोगों को बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। दो लाइन है पी क्यू आर एस, ठीक है, पी क्यू आर और एस, ठीक है, और ये ओ पॉइंट पे मीट कर रही है। दिख रहा है सबको? ये लाइन मार्कर काफ़ी हल्का सा हो गया है, फिर भी मैं कोशिश करूँगी इसको पूरा वीडियो के अंत तक ही चल जाए।
ठीक है, पी क्यू और आर एस, ठीक है। ये एंगल जो है ये 80 डिग्री है, ये एक्स है, ये वाई है। फाइंड एक्स एंड वाई, ये चीज़ मुझे एक्स और वाई की वैल्यू बताओ। ये मेरे पास में मेरा डायग्राम है, इसे आप लोग ड्रॉ कर लो। ये एंगल 180 डिग्री के इक्वल है, ये एक्स के इक्वल है, ये वाई के इक्वल है। एक्स और वाई की वैल्यू मुझे आप लोगों को पता लगा के देनी है। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे। ओके डन। तो ये दो क्वेश्चंस होमवर्क में हो गए, एक तो आप लोगों को प्रूव करके देखना है, खुद से सॉल्व करना है, और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताने वाले हो, ठीक है। आज के वीडियो में हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस कर लिए, प्रैक्टिस क्वेश्चंस कर लिए। अगले वीडियो से हम लोग आगे का टॉपिक इस चैप्टर को बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस जो है ये बेसिक क्वेश्चंस हैं, ये जगह तब तक हमें सॉल्व करना नहीं आएंगे तब तक हम लोग इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं ये प्रॉपर्टीज़ हमें यूज़ करनी आनी चाहिए कि भाई क्वेश्चन में इन्हें कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को बहुत ही पेशेंस के साथ देखने के लिए thank you so much. Lines and angle chapter से जुड़े हुए जो नोट्स हैं वो आप लोगों को रेमेडियल एजुकेशन पॉइंट जो नीचे लिखा हुआ आ रहा है इस पे आप लोगों को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप लोग जाके सारे नोट्स पा सकते हैं lines and angles चैप्टर के एकदम अच्छे से, ठीक है। ज़रूर विज़िट करें। Thank you so much.